खारी तेजिर साथ जिन्दाबाद जिन्दाबाद सुभान अल्लाः वही आवास की दिए पहले थे आप कुछ मत कीजिए इसके पूट पूट बहुत अच्छे सुभान अल्लाः ये बजमे मैं है जामे जम नहीं है यहां कोई किसी से कम नहीं है आप देख रहे हैं ना यह आ महिनत से पड़ा माशाआललाः आप सब की महबतों के साए में अच्छा बड़ा आप सबने तो होसे नमाजा महबत और खूलूस का इधार किया हमारे भाई रहमत अल्य साब है और हमारे नईब बहुत करता हूं साथी साथ आपने देखा कि हिंदोस्तान का एक और आजिम सन बरकाती वो भी आजिर है बस उनका खिलाब होने वाला है बहुत अच्छे अंदाज में मौतरम जनाबे कारीत तहजीव रजा हम सब को नवाद रहे थे मैं जब ये पढ़ रहे थे तो मेरे जहें में कुछ शेर आ रहे थे अगर आप सुनना चाहते हैं वाकई शेर को सुनन हुआ करता है हमारे रहमत भाई जुम्ला अच्छे सावाई में निगांगे सामने एक शेर समात करें जूंके बहुत सुभान अल्ला हभी आप देख रहे थे जब ये बात मदीने शरीफ की कर रहे थे तो एक शायर ने कलम उठाया दिखा बुला लो मुझको मदीने में रहम रहमतों के करीब पड़ा रहूंगा गुलामों की जूतियों के करीब और तलाश कर लो के जन्नत यहीं कहीं होगी मेरे रसूल के रोजे के जालियों के करीब बुलालो मुझको मदीने में रहमतों के करीब भड़ा रहूंगा गुलामों की जूतियों के करीब तलाश कर लो के जन्नत यहीं कहीं होगी मेरे रसूल के रोजे की जालियों के करीब मेरे रसूल के रोजे की और जब कोई हाजी अभी आप देख रहे हैं कि हुजाजे कराम का काविला पहुंचा अरकान अदा किया तवाफिर कावा से अपने आपको मुश्रणब किया उसके बाद अभी काविला वापस है बहुत सारे हुजाजे कराम का अपनी निगाहों से देखेंगे तो जब कोई हाजी लौट के आता है तो कसम वदा कि जब शायर अपने खुरूस का इजहार करता है और उसकी तरफ इशारा करता है तो यही कहने पर मजबूर होता है कि अंगूठी लेके आए है नगीना छोड़ाए है तरह मुहबब से बोलने सुभान अल्ला पीछे वाले चचा भी बोलने सुभान अल्ला अंगूठी लेके आए है नगीना छोड़ाए है बहुत पश्ता रहे हैं जो मदीना छोड़ाए है अंगूठी लेके आए हैं नगीना छोड़ाए हैं बहुत बच्ता रहे हैं जो मदीना छोड़ाए हैं और हमें मालूम है फूलों में खुस्बू की वज़े क्या है हमें मेरे सरकार गुलशन में पसीना छोड़ाए हैं और बचाने के लिए कर्बो बला में दीन की अजमत हुसाइन इबने अली हज का महीना छोड़ाए हैं और जब बात हुसेन पाक की आती है तो याद रखिए खुदा पाक ने उसको अमान दे दी है नभी के नाम पे जिसने भी जान दे दी है नरोग पाएगा रिजवान उसको जन्नत से अली के लाल ने जिसको जबान दे दी है अली के लाल ने जिसको जबान दे दी है बस उससे पहले मैं चाहता हूँ कि एक बेतरी नूरानी खिताब हो जाए अच्छा खिताब शानदार खिताब कुछ मालूम बाती बाते आप तर पहों जाए बस पंदरा मिनट के लिए आपकी समातों के अवाले उस खतीब को कर रहा हूँ जो आप फज़रात के निगाहों के सामने है बस पंदरा मिनट के लिए आएंगे अच्छे नसियत अमेज गुल दस्ते आपकी समातों के जन्वील में रखेंगे कि इन्शालला आप इस तजाबे फैस हासिल करेंगे मैं बड़े अद्व एतराम के साथ खतीबेज दिर्शान जद्लामा कारी मजद्लामा सगी रह्मत बरकाती साकुला की बारगाह में मतमिश हों कि नसरी खिर्मात के लिए समाई आपका इतिजार कर रहे हैं आए नारो रिस एक बात कर लें और उनहें मैक पर आने के यहता दें नारे तक्बीर और नारे आपका इस रगाए है नारे रिसालत जसने एद मिलादननभी फैजाने मखदू मश्रब फैजाने गोस-आजम फैजाने गर्जाने गरीम नवास मद्लग अला हज़र नारे तक् भलके बुद्रगों पे तफ्सिरा करना ये लोग पानी भी सूखी नदी से पीड़े जल्वा बार मौकर अल्माई कराम वशुराई इजाम सामईन एहल सुन्नत असलाम अलैकुम वरहमत ल्लाही वर्कातु अल्हाम वर्कातु मह्मुमु मर्दियू लदे सलात अंतबका वतदूमु बदवामिलमल्किलही ल्कयूम अशहद अल्लाह इल्लाहु वशहद अन्ना मुहम्मद अब्दू हु रसूलु अमा बाद वाओजू बल्लाही मिन श्चैतान रुजीम बिस्म ल्लाही रुछ्मान रुछीम या अयुहन नास उत्तकू रबकूमु लदी खलककूम मिन नफस वाहिदा सद्ध ल्लाहु मुलाना अलियु लखीम वस्द्ध रसूलु नभी लवीन अमीन अल्मतीलु करीम वनहन वला गली काल मिन शाहिदीना वशाकिरीन वल्हम्द लल्लाही रुपिलालमीन आईए कुछ अर्ज करने से पेश उतर दोनों जान के मालकों मुखतार सेदे अबरार औखियार हुजूर रह्मत आलम नुगर मुजस्टम शाह बनी आदम रसूल मुटशम शहिंशाह अर्व अजम हुसूर पुर्णूर सरकार दौालम सलल्लाहु ताला अलिही वसल्लम की बारगाहे पुर अनवार में खादिमाना गुलामाना अंदाज में दुरुद पाग का हदिया पेश करें वाली ही वबारिक वसल्म सलात स्लातं वसलाम ुलेका सियदी या अरिस्व सूल शौल्लह तालाजे का का अजरात बहुत देर से आप तमामी प्युल्म महमान शोरा से नाति मुस्तफा स्लिल्लाई अल्ही अल्ही वसल्म समात फर्मा रहे थे इना चीज खुब्म की तामील के लिए करम फर्मा अखलाक हसना के पैकर हजरत अल्लामा मौलाना मुफ्ती मुहम्मद उमर साहब कि अल्ही अल्ही नौरानी के हुक्म के तहए थोड़ी देर आपके सामने हाजिराया इन्शालला नकीब अहल सुन्नत ने जो मुझे टाइम दे दिया है उसी के अंदर मैं अपनी बात कहने की कोशिश करूँगा आप मुझे सुनते रहते हैं और तमहीदी तोर पर माहौल बनाने के लिए खतीब अहल सुन्नत के लिए मैं आपके सामने हाजिराया दुरुदे पार कहदिया एक मरतबा और पेश कर लें एक लिए अजिया हुमा बलफातिमा शाह मर्दां शेरे अजना पुटे पर वर्दिगार ला फता इला अली ला सैफा इला जुल विकार अज़राग नाति मुस्तफा सिल लाह ताला रहिए आप ने समात फर्माई बहुत अच्छे अंदाज ही हसूल और बरकत के लिए दो शेर मुझसे भी समात फर्मा ले कलाम अमाम, कलाम आला हजरत के मुशर्फ करने के लिए अपने आप को मैं दो शेर पेश कर रहा हूं समात फर्माए उनकी महक ने दिल के गुंचे खिला दिये हैं जिस राह चल दिये हैं उनकी महक ने दिल के जब आ गई है जो शेर रहमत पे उनकी आखएं रहमत पे उनकी आखएं जलते बुझा दिये हैं रोते हसा दिये हैं जलते बुझा दिये हैं उनकी महक ने दिल के गुंचे खिला दिये हैं उनकी महक ने दिल के और मेरे करीम उसे गां खतरा किसी ने मागा खतरा किसी ने मागा दरिया बहा दिये हैं दुरुबे बहा दिये हैं दरिया बहा दिये हैं दुरुबे बहा दिये हैं उनकी महक ने दिल के मेरे आका की तारीफ औ तौसीफ हम्दो सना काइनात का जर्रा जर्रा कर रहा है सारा जमाना मेरे आका की नात पढ़ता है सारी काइनात मेरे आका की नात पढ़ती है हर जमाने में हर दौर में सरकारِ بावकार ﷺ की नाद पढ़ी गई और हर जमाने में पढ़ा जाएगा सरकार ﷺ के बारगाह के नाद खां हदरतِ हसान रदियल्लाह अन्हों है वो लिखते हैं वाहसनो मिनका लम्त रकत तौईनी वाजमलो मिनका लम्त लदिन निसाओ खलिकत मुबर्रां मिन कुल आईबिन कान नकाकद खलिकता कमात शाओ जिसका अर्दू में तरजमा ये होता है वाहसनो मिनका लम्त रकत तौईनी या रसूल ल्लाः मेरी आँखों ने आप जैसा खोब सूरत हसीन तनी कुसी को न देखा वाजमलू मिनका लमतल दिन निसाओ आप जैसा हसीन तनी धिन फूरत किसी की माने जना ही नहीं खुलिकत मिबर्म मिन कुल्ले आईब्न आप हर आएब से इस तरह से पाको साफ हैं कान्नका कद खुलिकता कमातशाओ जैसे आप अपनी मर्जी और पसंद से पैदा किये गए अल्लामा शेयक साथिय अले रह्मा सरकार दौालम सलल्ला अले अले वसल्लम की तारीफ करते हुए लिखते हैं पहुचे बलंदियों पर अपने कमाल से दूर कर दिया अधेरे को अपने जमाल से घसनत जमी और खिसालि ही तो हसीन हैं उनकी सब खसलते उनकी सारी खुबियां और चौत्हा मिसरा आपको नहीं आ रहा था नात लिखना और नात पढ़ना बहुत बड़ी अबादत है और बहुत बड़ी साधत है इसलिए कि रसूल पाक ﷺ की महबत ये मेयारे सिंदगी है अल्लह ताला की महबत है रसूल पाक की तारीफ रसूल पाक की तारीफ अल्लह की तारीफ है रसूल पाक की हम्दोसाना, अल्लह की हम्दोसाना है रसूल पाक की बलंदी, अल्लह ताला की बलंदी है और रसूल पाक ﷺ की नात अल्लह की नात है रसूल पाक से जतनी ज्यादा महबत होगी वो उतना ही ज्यादा रब के खरीब होगा रब का महभूब होगा रब का प्यारा होगा रब की बारगाह का वली होगा रसूल पाक की महबत मे आरे जिन्दगी है रसूल पाक ﷺ की नात हर जमाने में लिखे गई है और नात लिखना तलवार के धार पे चलने के बराबर है इसलिए कि रसूल पाक उस मकाम पर फाइज हैं जहां मुबालगा नहीं हो सकता जहां शान बढ़ाई नहीं जा सकती और अगर आप खुदा के बाद जो कुछ भी रसूल की तारीफ करोगे वो रसूल की हकीकत से कम होगी रसूल पाक की हकीकत से कम होगी मुबालगा नहीं कर सकते रसूल की शान में ये शादी खाना आबादी का मौका है और मिलाद पाक रहमत के लिए बरकत के लिए रचाई और बसाई गई है मैं अपने मौजू पे गुफटगू नहीं कर रहा हूँ तमहीदी तोर पर मैं आपके सामने हाजिर आ गया हूँ नाते पाक लिखना बहुत बड़ी अबादत नाते पाक पढ़ना बहुत बड़ी अबादत नाते पाक सुनना बहुत बड़ी अबादत इसलिए कि रसूल पाक की महबत में जैसे जैसे आप मुस्तवरक होते जाएंगे रब के उतना ज्यादा करीब होते जाएंगे अल्हामा शेयक साधिय अले रहमा तीन मिस्रा लिखने के बाद खामोश है चौथा मिस्रा जियन में नहीं आ रहा है रात में सोते हैं खिसमत अगड़ाई लेती है खिसमत का सितारा चमकता है रसूल पाक स्लिल्ला अलही वसल्म खाव के आलम में तश्रीफ लाते हैं और कहते हैं ये शेख साधी तूने मेरी तारीफ कर दी है यानि कह दिया बलगल अलाब कमाल ही पहुँचे बलंदियों पर अपने कमाल